वारड़सी के ग्यानवापी मस्जिद परिसर में सोमवार को शिवलिंग मिलने का दावा किया गया था जिसके बाद वारड़सी कोर्ट में उस शेत्र को सील करने का आदेश दिया था इस मामले में वार्डसी कोर्ट के फैसले के खिलाफ मुसलिम पक्ष ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दैर की थी जिसको लेकर आज सुनवाई हुई ग्यानवापी मस्जिद मामले में एहम आदेश देते हुए सुप्रीम कोट ने कहा है कि जला मजिस्ट्रेट उस शेत्र को सुरक्षित करे जहां शिवलिंग मिला बताये गया है इसके साथ ही मुस्लिमों के प्रात्रा करने या धार्मिक गतिविधी के लिए प्रवेश को रूका ना चाये सुप्रीम कोट ने वार्डसी के अदालत के सील करने के आदेश को शिवलिंग शेत्र सुरक्षित करने तक सेमित कर दिया है वार्डसी की कोट की कारवाही पर कोई रोक नहीं लगाई गई है सुप्रीम कोट ने मिचली अदालत के आदेश को संतुलित करार दिया है इसके साथ ही सुप्रीम कोट ने कहा है कि यह मामला टाइडल सूट का नहीं है अलबता पूजा के अधिकार से जुड़ा है वार्डसी कोट से ग्यानवापी केस अब सुप्रीम कोट पहुँच चुका है जिस पर आज सुप्रीम कोट में आदेश चारी कि हैं अगली सुनवाई 19 मई को होगी लेकिन सुप्रीम कोट में सुनवाई के तौरान एक दिल्चस बात निकल कर सामने आई है दरसल जो जज जज ग्यानवापी मामले पर सुनवाई कर रहे हैं यह वही जज हैं जिन्होंने आयोध्या मामले पर भी सुनवाई की थी उन जजों के नाम आपने भी रामजन भूमी बाबरी मस्जद केस के दौरान सुने होंगे नाम है जस्टिस डीवाई चंद्रचूर और पियस नरसिम्मा दरसल जस्टिस डीवाई चंदरचूड और पियस नरसिम्मा की बेंच को ग्यानवापी मस्जद मामले पर सुनवाई करनी है दोनों ही आयोध्या केस से भी जुड़े हुए हैं इन में से पियस नरसिम्मा तो हिंदू पक्ष की तरफ से वकील भी थे जस्टिस डीवाई चंदरचूड पांच जजों की उस बेंच का हिस्सा थे जिन्होंने राम जन भूमी बाबरी मस्जद विवाद पर सुनवाई की थी इस मामले में श्री राम जन भूमी के पक्ष में फैसला गया था जबकि जस्टिस पियर्स नरसिम्मा इस मामले में बतौर वरिस्ट वकील हिंदू पक्ष की ओर से पेश हुए थे वो साल 1950 में पहली बार कोर्ट का दरवाजा खटटाने वाले गोपाल सिंग विशारब के उतराधिकारी राजेंदर सिंग की तरफ से पेश हुए थे उन्होंने दलील दी थी कि वो बगैर किसी बाधा के भगवान श्री रांग की जन भूमी पर पूजा करने का हकदार है 31 अगस्त 2021 को उन्हें सुप्रीम कूर्ट का जज निउक्त किया क्या इतना ही नहीं ये दोनों ही जज देश की CJI यानी मुख्यन आधीश बनने की कतार में भी है जस्टिस चंद्रचूर इसी साल नवंबर में CJI बनेंगे तो जस्टिस नरसिम्मा दोजार सताइस में CJI बनेंगे जस्टिस चंद्रचूर का कारेकाल दो साल का होगा जबकि जस्टिस नरसिम्मा साथ महीने के लिए CGI बनेगे बेराल इन दोनों ही जजों ने आज निचली अदालत की ओर से शिवलिंग को प्रोटेक्ट करने के आदीश को बरकरार रखा है लेकिन मुस्लिमों को मस्जिद में प्रवेश की इजाज़त दे दी है फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है One India Hindi के साथ